हेलो गाइज कैसे हैं मीट करती हूँ अच्छे होंगे और मैं आज आपको दिखा रही हूँ 8 आठ एजी टिप्स रमजान के लिए पहले तो मैंने यह शॉपिंग करी थी मेरी रमजान के लिए ताकि मुझे हर काम एजी हो जाए और जल्दी हो जाए यह मैंने लिया था नाइ रहा था मतलब इतना अच्छा था कि इसमें थ्रीक अपार्टमेंट में हमने रख लेना था बस नीचे पानी आ जाएगा अगर हम इसको रखते हैं और इसमें फिर यह फिक्स कर देना है इसका डकन है मच्छर कोक्रेज कीड़े मकोड़े कुछ भी नहीं लगने इसमें चॉपिंग बॉर्ड आपको दिखाया है था यह लिए मैंने जिप लोग बैग यह भी बहुत अच्छे होते हैं रमजानों में स्टॉप करके रखने के लिए सामन और यह मैंने कीरा चीलने के लिए लिए था कीरा बग्रा और आलू और यह लिए थे मैंने प्राठे वकिरा बनानी के लिए बहुत जरूरती और थोड़ी सी क्रोकरी ली थी मैंने यह मेरे पास थी नहीं खराब हो गए थे सारा मेरे डिनर सेट था वो थोड़ा खराब हो गया है शादी का था इस वज़े से मैंने यह लग लग कलर के लिए मेरे को बहुत अच्छे बहुत प्यारा है मतलब हमें डबल चटनी वगरा रखनी है तो बहुत अच्छा था वह यह बहुत अच्छी क्वालिटी के मिलेते मुझे और यह बाउल लिया था मैंने मिक्चर वगरा बनाने के लिए बहुत से चीजों में जरूरत पड़ती इस बहुत अच्छा होता है बस मैंने यह खरीदारी करिए सबसे पहले अपनी रमजान की शॉपिंग करिए अभी और अम मैं दिखाते हूं आपको नाइफ जो रखने के लिए मैंने लिया था यह देखो कितना अच्छा है कितना सारा सामना गया मतलब बहुत अच्छे से और इतना सेफ लगाना मुझे सबसे अच्छा प्रोडेक्ट मुझे यही लगा बहुत बैस्ट लगा मुझे यह सबसे पहले तो यह ढग जाता है कितना अच्छा है जैसे कि हमारे छोटे किचन है तो उसके लिए तो हमें यही सब चीज़े लेनी पड़ेंगी ना मॉडलर किचन तो है नहीं जो अंदर र किचन کا सामन अपना ओतार लिया था नीचे रख लिया है और बस साफ साफाई हो चुकिया है मैंने अपना सारा सामन वापिस लगा चुकी हूँ कितना अच्छे से मेरा साफ हो गया एक गदम चमक रहा है और यह मसाले रख दिया अब मैं कर दो फ्रीज की सफाई सेकंड टिप और अब इसको हम करेंगे नीबू और विनेगर और बेकिंग सोडे से सफाई करेंगे फिरेज की क्यूंकि इसके अंदर इसमेल नहीं रहती है फिर अच्छे से हम इसको साफ कर लेंगे तो इसके अंदर नीबू की खुश्बू आएगी और बहुत अच्छी लग सा चाहिए आगकर अवेश कर लोंगी सफ दिखूसर करेंगे अलाओ करेंदर केल देखंग में इक हको सफाई कितना घंद हो ऑग गया है जबकि मैंने अभी एक हफ्ते पेहलेही साफ किया अच्छी मेने डुबारा स्टार्ट किया अब पहले तो मैं सिसांफ कर ए दर आछी कहते हैं जो साफ हो जाएं फिर इसको हम साफ करेंगे नीबू की मदद से यूज नीबू जो होते है ना उसका हम यूज कर सकते हैं उनको फेक्टनेस अच्छा है कि हम इन सब कामों में यूज कर सकते हैं जो हमने यूज जो बच्छता है हलका फुलका पल्प जो होता है उससे हम साफ कर सकते हैं फ्रीज को अपने बहुत अच्छे से और काफी अच्छे से साफ सफाई करने के लिए हमें वही जादा अच्छा लगता है खुश्बू भी अच्छी देता है यह सेट बाइपने दिखाए हैं चल्दी होता है बाहर से कुछ लाना भी नहीं हुँ पड़ता है बीना फाल्त का खरेदने के लिए और घर से ही हो जाता है सहाता है और अब देखो मैं आपको दिखाती हूं और मैं क्या-क्या लिया मैंने मैंने लिए सबसे पहले बेकिंग सोडा और लोगी इसके अंदर नीबू और लोगी वैसे मेरे पास मैंने यूज किया नीटा नीबू इस वज़े से मैंने लेने पड़ा और विनेगर लिया है मैंने ये अब हम इन तीनों से इसको फ्रेज को अपने क्लीन कर लेंगे अच्छ क Queensborough's elder काहिम वैसाफ निवार से, करें निवार से निवाज हो क कि नेशाए की यृची है थोड़ी बहुत गर जाती ओग बसकाना की का मैं सबूहर सुना ज़साफ निवार नईवार ऐसल व्लादा इंसाफ RHrat कि देखो कितने अच्छे से एकदम हमें रगण लेना है बहुत अच्छे से इसको एकदम साफ करके बहुत अच्छे से इसको घिसना है कर लेना हैं अच्छे से कोरत में अच्छे से इसको भी कप्रिश में आजशी नके बहुत अछ जाता है और अच्छा दिखता है हमारा फ्रेंज बाद में खुश्बू बहुत अच् очень आती है यह हो चुका है हमारा फ्रीज रेडी कितना अच्छा साफ हुआ था ना आप खुद देख लो रिजल्ट आपके सामने है एकदम चमक गया था फ्रीज पूरे फ्रीज को मैंने अच्छे से साफ किया है मेरा अच्छे से साफ हो चुका है देखो यह देखो मैट मैंने लिये थे मीशो शे और इसके साथ मुझे फ्रीज का उपर से कवर भी आया था वह भी मैं भी आपको दिखाऊंगे यह उपर दिख रहा है ना यही है लेकिन बहुत बैस्ट है जिसके यहां पर जाली वाला रेक है इसके अंदर फ्रीज के अंदर उसके लिए तो बहुत बैस्ट है यह बहुत ही संदर लग रहा था बहुत ही खुबसूरत मेरा फ्रीज इसके बाद तो न्यू लगने लगा है यह हो चुग है हमारा फ्रीज रेडी और देखो कितना साफ इतना संदर और मैंने जो आपको भी जिप लोग बैग दिखाए थ उसके अंदर मैंने दो को यह सब्जियां वगेरा इसमेल नहीं आती है जिप लोग बैग में पैक करके आप डाल दोगे तो फ्रीज भी हमारा एकदम और नाइस साल लगता है एकदम साफ सुत्रा हो जाता है फैली भी थेलियां नहीं दिखती है और एकदम साफ यह मैंने र रखेते मैंने टमेटो और थोड़ी सी हरी मिची थी यह रखती थी मैंने अब मैं इसमें जिप लोग बैग में मैं रख दूँगी अच्छे से अब इससे देखो फ्रीज कितना साफ दिखेगा एकदम अच्छा दिखता है और ना सब्सियां जो है न इसमें जल्दी खराब नहीं होती है एकदम अच्छे से से रखी होती है और खराब नहीं होती है यह हो चुक है हमारा फ्रीज रडी कितना प्यारा लग रहा है मेरा बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है अब हम लेते हैं थर्ड टिप्स अब हम करेंगे लसन और अधरक की साफ करके मैंने इनको दोले है चील के और अब इनको में ग्राइंड कर लूँगी अच्छे से पीस लूँगी और इनके बनाएंगे हम आइस क्यूब क्यूंकि हम लोगों को ना रमजानों में इतना टाइम होता नहीं है इसको चीले फिर बनाएं इस वज़े से सबसे अच्छे इजी टिप्स हैं इसको आप ऐसे करके ट्राइ करके देखो इजी हो जाएगी आपके लाइफ भी आप बस आइस क्यूब बना लेंगे हम अब मुझे जब भी कभी सबजी बनाने का होगा मैं एक क्यूब निकालोंगी और अपनी सबजी मेरी तयार है मुझे यह भी जरूवत नहीं है कि मुझ जिंजर गालिक पेस्ट रिड़ी सो बहुत अच्छा टिप से तो आप जरूर यूज़ करके देखें एक बार मिरी आइस ट्रय में मैंने सारा जिंजर गालिक पेस्ट लगा दिया है अम मैं फ्रेज कर दूँगी इसको अच्छे से इसको फ्रेज कर दूँगी और इधर मैंने लिए हैं फॉर्ट टिप से हमारा की नीबू लिए है मैंने लेमन और लेमन जूस मैं निकाल के उसको भी मैं आइस फ्रे में लगा दोगी ताकि टाइम वेस्ट नहीं होता है रमजानों में हमें और भी बहुत से काम होते हैं पढ़ाई करना बहुत जरूरी हो जाए इसलिए यह सब काम बहुत बेकार लगते हैं मुझे उस टाइम पर अब मैं यह भी आइस ट्रे में डाल दोंगी अच्छे से इसके भी मेरे आइस क्यों बनके रेडी हो जाएंगे कि काफी अच्छे से यह मैंने पहले इसी डाल दिया था फिर मैंने इसको निकाल के द अच्छी अध्रकलस जेंजर गालिक्स का क्यूब कितने अच्छे बन गएते हैं अब मुझे जबी भी सब्स बनानी है सिर्फ मैं एक पीस लोंगी और मैं अपनी सब्स रेडी कर लोंगी मुझे जंजट नहीं है कि मुझे छीलना है अध्रकलसन जो भी है और मैं इसको आप लेमन वाटर जो मैंने निकाला था लेमन जूस वह भी में फ्रीज कर दूंगी आइस क्यूब निकाल के उसका भी लेमन क्यूब निकाली मैंने और जिप लोग बैक में रख दिया अब हमारा फिफ्ट टिप सही है मैं हॉममेड मसाला घर पे बना के अपना रखती हूं हूं अब कम से कम हरी लाई ची और थोड़ी एक स्पून मैंने काली मिर्ची और जीरा लिया था पचास ग्राम सो ग्राम धनिया है तो पचास ग्राम जीरा लेना होगा आपको आदा और इसको हम हलका ड्राय रोस्ट कर लेंगे अच्छे से बिलकुल हलका करना है ज्यादा भूनन अब तरह बाद नहीं पड़ेगी हम डारेक्ट इस मसाली को लेते हो मेट मसाला और सबजी में डालेंगे और एक क्यूब जिंजर गालिक पेस्ट का डालेंगे और हमारी सबजी जो होई की जो भी वह रेडी अब मैंने यह निकाल के ठंडा कर लिया है अब इसको हम जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे अब हमारा यह हमेड मसाला ग्राइंड करने के त्यार है और यह हो चुका है रिडी यह दो कितना अच्छा और इतनी अच्छी खुश्बू आती इसके अंदर से बैस मतलब बहुत ही अच्छा बनता है यह आप भी घर पर बना के ट्राइब करें अब इसमें में डालूंगी दो बड़े चमच हल्दी के मेरी चमच छोटी है इसलिए में चार से पांच चमच डाल देना और अब इसमें में डाल दोंगी रेड चिली पाउडर वो भी मैं दो से दो तीन बड़े चमच डालूंगी रेड चिली पाउडर में अपना यह मेरे पास चमच बहुत चोटी है इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं बहुत सारे डाल रहे हूं लेकिन यह तीन बड़े चमच रेड चिली पाउडर है आप वो चुका है India में कितना डलना, कितना नहीं तो इसलिए अभी मिक्स कर आए पने जार में फिक्स कर देंगे यह ओचुका है हमारा हॉममेड मसाला बहुत अच्छा बहुत बेस्ट होता है आपका भी बनाओ तो जरूर कमेंट में बताना कैसा था रिजल्ट इसका मुझे तो बहुत अच्छा लगता है यह बस हमें जार में डाल के इसको रख दूंगी और इतना इसी हो जाता है इन सब को आप करोगे ना इतनी easy life हो जाती है मतलब हम लोगों को लगते ही नहीं कि हम इतनी जल्दी काम कर जाते हैं बहुत जल्दी काम हो जाते हैं और अपने रमजानों में तो टाइम ब्से भी बहुत चाहिए होता है अपनें फिर पढ़ाई लिखाई में टाइम दो अपना है आप अगर बनाओ तो जरूर कमेंट बताना कि कैसा बना खुश्बू तो बहुत ही अची आती है इसकी बहुत ही बैस्ट बस अब मैंने रख दिया है अब इधर हम लेते हैं बैसन और उसमें हम डालेंगे इसको भी मैं रेडी करके रख लेती हूं बैसन को भी अपने हो क्यू मसाले तो बहुत दिक्कत होती है मैंने इसमें लिए एक बड़ा चम्मच नमक का और मैं यहां लोगी जो मैंने अपना हॉममेड मसाला बनाया है उसको मैं छोटे दो चम्मच डाल दोंगी भरके बस और इसमें मैं डाल रहूं थोड़ी सी हल्दी क्यूंकि हल्दी थोड़ा ज्यादा यूज़ करनी चाहिए मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसको हम काफी अच्छे से और मेरे व्लोग कैसे लगते हैं आप जरूर कमेंट में बताया करें लाइक शेयर कमेंट जरूर किया करें और कैसा लगा आज का व्लोग मेरा रमजान प्रपेशन दक आप मुझ़े जरूर बताना कैसा था मेरा व्लोग कमेंट में जरूर बताना मैंने यहाँ हल्दी डाल दिया है दो चमश बड़े दो बड़े चमज डाल दें यह मैंने वन केजी बेसं लिया था आप यहां डाल रहे हो रेट चिली पाउडर यह भी दो बड़े दो से तीन बड़े चमज हम डाल देते हैं हुआ प्तव मारा बेसंन रेडी अब बस इसको निकाल के हमने पकोड़ी बड़े हैं आप इसको मैं हम Boss it बना लेनी है अब इसको हम पाउरे में पम में जबना लेए इसपो निकाल और हम अजंबर माओडै त bé दो आ सलएं मिलते रहें ये तो बहुत जरूरी टिप्स है जरूर करके देखें आप बस हमें इसको डबे में डालके और रख दूँगी और मेरी वीडियो कैसी लगती है आप जरूर कमेंट में बताया करें लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आज का मेरा रमजान प्रोपेशन का जो मैंने आज का मेरा व्लॉग और बस अब मैं श्टॉक करके से रख दूँगी ठीके बाई अल्ला हाफिज अपना ख्याल रखें